मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। आज मैं जो शीट्स आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ना, वो स्पेशली है प्ले ग्रुप के बच्चों के लिए। मतलब अगर आपका बच्चा दो साल से ऊपर का है और आप अब उसे लिखना पढ़ना शुरू करवाने वाले हैं ना, तो इन शीट्स की मदद से ज़रूर आप करवाइए, क्योंकि इससे उस बच्चे की तो बहुत ज़्यादा हेल्प होगी और आपकी बहुत ज़्यादा टेंशन कम होगी। देखिए, कई तरीके की प्रॉब्लम सामने आती हैं। सबसे पहली जो प्रॉब्लम होती है ना, बच्चा सही से पेंसिल नहीं पकड़ता है और कुछ बच्चे होते हैं जो बहुत हल्का हल्का लिखते हैं। तो कई सारी प्रॉब्लम्स मैं इन शीट्स में सॉर्ट आउट कर दूंगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और लास्ट की जो दो शीट्स है ना, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो पूरा वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। सबसे पहले जो हम बेसिक चीज़ें स्टार्ट करवाते हैं ना बच्चे को, वो होती है स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन। अब जब मैं बच्चे को बुक दे देती हूँ तो बच्चा बिल्कुल परेशान हो जाता है, तो मैं उसे कुछ गेम्स के थ्रू पढ़ना सिखाती हूँ। ये मैंने अपने दोनों बच्चों को इसी तरीके से सिखाया था, तो मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। जैसे आप कुछ बना सकते हैं, क्लाउड्स बना सकते हैं। हम बच्चे को बोलेंगे बेटा अब बारिश करवा दो भाई, क्योंकि आजकल दिल्ली में बारिश नहीं हो रही ना, तो अब तुम बारिश करवा दो। तो ये है हमारा घर, तो अब आप बारिश करवा दो। तो इस तरीके से बच्चे को हम बोल सकते हैं कि भाई बारिश बनाने के लिए। अब ये जो बारिश है ना, ये बनेगी बच्चे की स्टैंडिंग लाइन, इससे उसको बनाना आएगा स्टैंडिंग लाइन। तो थोड़ा सा बच्चे के साथ हमें क्रिएटिव होना पड़ेगा। इस तरीके से हम बच्चे को बोल सकते हैं बारिश बनाने के लिए। तो नीचे आप कुछ भी बना सकते हैं, हाउस बना दीजिए, जैसे मैंने घर बना दिया है यहाँ पे, हाउस बना दीजिए या फिर कुछ मत बनाइए, सिर्फ क्लाउड्स बना के बच्चे को दे दीजिए और बोलिए बस बारिश करो। इस तरीके से बच्चे को बनानी है बारिश। तो इससे बच्चे को स्टैंडिंग लाइन क्लियर होती है। नेक्स्ट जो मैंने बनाया है स्टैंडिंग लाइन के लिए ही है वो, जैसे आप फ्लावर बना सकते हैं, तो इसमें डैश मैंने बना दिए हैं। हम बच्चे को बोलेंगे स्ट्रेट सीधे सीधे जॉइंट करते हुए बनाओ। बच्चा सारे डैश को एक साथ मिला के लाइन खींच पाता है ना, तो समझ लीजिए बच्चे का आई हैंड कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छा है, वरना बच्चे ना यूं बनाते हैं यूं। तो इस तरीके से नहीं बनाना है बच्चे को। जब आप बिल्कुल सीधे डैश बना के दे रहे हैं ना, तो बोलिए धीरे धीरे एक के साथ एक जॉइंट करते हुए इस तरीके से बनाओ। इससे बच्चे की आई हैंड कोऑर्डिनेशन पे भी काम हो रहा है। तो हम इन शीट्स की मदद से छोटे बच्चों की हर प्रॉब्लम पे काम कर रहे हैं। तो इससे बच्चे को स्टैंडिंग लाइन भी आ गई और बच्चे का आई हैंड कोऑर्डिनेशन भी ठीक हो गया। अब स्लीपिंग लाइन के लिए आप बच्चे को बोल सकते हैं इस तरीके से डैश मिलाने के लिए, ये भी बच्चे के आई हैंड कोऑर्डिनेशन पे काम करेगा और बच्चे को स्लीपिंग लाइन बनाना भी सिखाएगा। तो इस तरीके से हम बच्चे को बोल सकते हैं स्लीपिंग लाइन के लिए। अब जब स्लीपिंग लाइन सारी बन जाएंगी, हम बोलेंगे भाई पानी तो ऐसा होता है जिग जैग, इससे बच्चे को कर्व्स आएंगे। तो आप इस तरीके से बच्चे को बनाना सिखा सकते हैं, इस तरीके से। इससे क्या होता है, ये जो कर्व होता है ना, ये बड़े काम आते हैं जब बच्चे को Cursive Writing इंट्रोड्यूस करवाई जाती है। तो आप बच्चे को इस तरीके से कर्व बनाना सिखा सकते हैं। अब बच्चे को स्टैंडिंग आ गई, स्लीपिंग आ गई, भाई अब स्लांटिंग लाइन कैसे सिखाएं? स्लांटिंग लाइन के लिए आप बच्चे को मैचिंग दे सकते हैं। अब बच्चे को अगर alphabets नहीं आते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, इस तरीके से शेप्स दे सकते हैं।
इस तरीके से बना के आप शेप्स दे सकते हैं, क्योंकि बच्चे शेप्स को बहुत जल्दी मैच कर लेते हैं इस तरीके से। तो इससे बच्चे को स्लांटिंग लाइन बहुत ही ईजिली आ जाती है। तो ये जो शीट्स है ना, ये आप playway के बच्चे को ज़रूर इंट्रोड्यूस करवाइए। जब भी, भी आप अपने बच्चे को घर में पढ़ाना शुरू कर रहे हैं ना, उस टाइम पे ये शीट्स ज़रूर इंट्रोड्यूस करवाइए, बुक्स इंट्रोड्यूस करवाने से पहले। तो ये हो गई स्लांटिंग लाइन। अब बात करती हूँ भाई ट्रेसिंग की। ट्रेसिंग जो होती है ना, ये बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, बच्चों के आई हैंड कोऑर्डिनेशन के लिए बहुत सही होती है। तो आपने इस तरीके से कुछ शेप्स बना के दे देनी है, बच्चे को इस तरीके से बनाने के लिए बोलना है, जॉइंट द डॉट्स, इस तरीके से। अब आप चाहे तो शेप्स बना के दे सकते हैं। कुछ गेम्स ऐसे होते हैं कि भाई कार्टून बना हुआ है कोई, जिसमें मान लीजिए इस तरीके से कुछ बना हुआ है, फिर यहाँ पे लिखा है वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरीके से शेप्स को ज्वाइन करते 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 कुछ कार्टून बन जाता है। अगर आप बना सकते हैं तो उस तरीके से भी बना सकते हैं, नहीं तो भाई इस तरीके से आप बना के दे दीजिए। और जब बच्चा बना ले तो उसे बोलिए इस ट्रायंगल के अंदर कलर करने के लिए। जी हाँ, कलरिंग एक ऐसी चीज़ है जो हम सोचते हैं कि बिल्कुल बेकार है बच्चों के लिए, बट वो बहुत ज़रूरी होती है। मतलब सोचिए एक बच्चे को अगर वो इस बॉक्स के अंदर कलर कर रहा है ना, इस ट्रायंगल के अंदर, तो उसे कितना ध्यान लगाना पड़ रहा है कि इस लाइन के बाहर उसका कलर ना जाए। सोचिए अगर वो इतना ध्यान लगा पा रहा है तो समझ लीजिए आपके बच्चे का आई हैंड कोऑर्डिनेशन बिल्कुल सही चल रहा है। पर अगर नहीं लगा पा रहा है तो समझिए कि उसको अभी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो कलरिंग आपके बच्चे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, उसे इग्नोर बिल्कुल मत कीजिए। लास्ट एक्टिविटी जो मेरे हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बच्चों के साथ ये प्रॉब्लम होती है, वो ए तो लिखते हैं बट नज़र नहीं आता कि उन्होंने ए लिखा हुआ है, वो इतना हल्का हल्का लिखते हैं। और फिर आगे स्कूल में टीचर कंप्लेन करती है कि भाई आपका बच्चा तो बहुत लाइट लिखता है। तो अगर आपका बच्चा बहुत लाइट लिखता है ना, तो आपने कोई भी शेप बना के दे देनी है, बच्चे को बोलना है इस तरीके से डॉट बनाओ, मतलब दम लगा के डॉट बनाओ। आवाज़ आ रही है आपको? इस तरीके से। देखिए इससे क्या होता है, इससे एक तो बच्चे की पेंसिल ग्रिपिंग अच्छी होगी। कभी भी बच्चा जो ये लाइट लिखता है ना, हल्का हल्का लिखता है, वो इसी वजह से लिखता है क्योंकि उसने पेंसिल को सही से नहीं पकड़ा है, दम लगा के नहीं पकड़ा है। अब बच्चे को जब इस तरीके से बनाना पड़ रहा है ना, तो उसे ना चाहते हुए भी पेंसिल को बहुत टाइट पकड़ना पड़ता है और इसकी वजह से वो प्रॉब्लम जो उसकी है ना, लाइट लिखने की, गंदा लिखने की, धीरे लिखने की, हल्का लिखने की, सारी प्रॉब्लम सॉर्ट हो जाती है। तो ये एक्टिविटी अपने बच्चे को दिन में पाँच छः मिनट के लिए ज़रूर दीजिए। और बच्चों को तो बहुत मज़ा आता है इस तरीके से चीज़ों को ख़राब करने में, तो मेरे बच्चे को तो बहुत मज़ा आता है इसमें कर। बच्चों को ज़रूर ये एक्टिविटीज़ दीजिए जब आप बच्चे को स्कूल में एडमिशन करवाने वाले हैं। पढ़ना लिखना शुरू करवाने से पहले इस तरीके की एक्टिविटीज़ ज़रूर दीजिए। देखिए बच्चा भी खुश हो जाएगा और आपकी भी सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो अगर आपके लिए थोड़ा सा भी यूज़फुल रहा है तो आप इसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करे बिना कहीं नहीं जाएंगे। Thank you, thanks for watching.